नमस्कार मित्रों, जय सिया राम। मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल विराट ज्योतिष चिंतन में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, पिछले दिनों मैंने चर्चा शुरू की थी चतुर्थ भाव में सभी ग्रहों के फलों की, तो उसमें मैंने पार्ट वन और पार्ट टू वीडियो बनाकर सूर्य से लेकर के गुरु तक के ग्रहों के हाल बता दिए थे कि वे चतुर्थ भाव में कैसे प्रभाव छोड़ते हैं। और आज के इस वीडियो में, अंतिम वीडियो में मैं बात करूंगा शुक्र, शनि, राहु और केतु की, कि ये चार ग्रह चतुर्थ भाव में कैसे फल देते हैं। तो शुरुआत करते हैं शुक्र से। शुक्र चतुर्थ भाव में अच्छा बताया गया है। शुक्र यहाँ दिग्बली होते हैं। जातक में ललित कलाओं के प्रति रुचि होती है। वह सुंदर चीजों के प्रति, साज सज्जा, बनाव श्रृंगार के प्रति रुचि रखते हैं। भोग विलास व भौतिक सुखों के प्रति उनकी आसक्ति होती है। सभी प्रकार की सुख सुविधाओं का उपभोग करते हैं। वह बहुत धनवान होते हैं। सुंदर घर, वाहन, संपत्ति की प्राप्ति होती है। ये सभी सुख उसे मिलते अवश्य हैं। शुक्र विलासी प्रवृत्ति भी देता है। उसे माता का सुख मिलता है, अच्छे जीवन साथी की प्राप्ति होती है और दाम्पत्य जीवन भी अच्छा रहता है। जातक को कुटुंब सुख प्राप्त होता है। यहाँ पर शुक्र अनेकों यात्राएं भी करवाते हैं और व्यावसायिक रूप से ये यात्राएं सफल भी रहती हैं। यहाँ शुक्र विपरीत लिंग से कई रिलेशनशिप्स का भी योग बनाते हैं और यदि मंगल का या राहु का प्रभाव हुआ, संबंध हुआ, तो फिर ऐसे होने की प्रबल संभावनाएं बन जाती हैं। प्रायः जातक का भाग्योदय विवाह के बाद ही होता है और उसका कर्म क्षेत्र मजबूत होता है। लेकिन यदि शुक्र पीड़ित हुए, निर्बल हुए, तो फिर भौतिक सुख साधन और संपन्नता में कमी आती है। प्रेम, आनंद व सुखों का अभाव हो जाता है। अब बात करते हैं शनि की। शनि को चतुर्थ भाव में भौतिक सुख सुविधाओं की दृष्टि से बहुत अच्छा नहीं माना गया है। हाँ, आध्यात्मिक जीवन और वैरागी जीवन के लिए यह अनुकूल होता है। प्रायः जातक अपने जन्म स्थान का त्याग करके परदेश में निवास करता है। बहुत ज्यादा धन और सुख सुविधाओं की प्राप्ति नहीं होती है। इस भाव में शनि यदि स्वराशि या उच्च राशि में हो तो फिर जातक को अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। 36 वर्ष के बाद बहुत बड़ी सफलताएं भी अर्जित करता है जातक और वह कामयाब, कामयाब जीवन भी जीता है। उसे पैतृक संपत्ति के साथ साथ धन व भू संपदा भी प्राप्त होती है। वह उच्च पदासीन या फिर सफल व्यापारी होता है। प्रायः शनि जातक को बहुत उदार, न्यायप्रिय व परोपकारी बनाते हैं। जातक विदेश जाकर बहुत उन्नति करता है। वह राजनीति के क्षेत्र में भी बहुत तरक्की करता है।
प्रायः इन जातकों का प्रारंभिक जीवन तो बहुत अच्छा नहीं रहता, लेकिन बाद में ये अपने जीवन में बहुत प्रगति करते हैं। अब बात करते हैं राहु की। राहु का फल भी चतुर्थ भाव में अच्छा नहीं बताया गया है। हालाँकि ये इस बात पर भी निर्भर करता है कि राहु किस राशि में है और उसका राशि डिस्पोजिटर कुंडली में कहाँ बैठा है। राहु भी जन्म स्थान से दूर करवाता है। राहु की दशा में जातक के प्रवासी होने की संभावनाएँ बहुत प्रबल होती हैं। कुटुंब में वाद विवाद और क्लेश की परिस्थितियाँ उत्पन्न होती हैं। राहु यदि अनुकूल राशि में है और उसका राशि डिस्पोजिटर भी शुभ अवस्था में है, शुभ भावस्थ है तो फिर जातक को अपार भौतिक सुख सुविधाओं की प्राप्ति होती है। वह बहुत धनवान व सफल जीवन जीता है। अनेकों विदेश यात्राएँ करता है, उच्च पदासीन होता है और राजनीति के क्षेत्र में बहुत सफल होता है। यदि राहु के नकारात्मक प्रभाव आ रहे हो तो फिर उपाय अवश्य करवा लेने चाहिए। और अंत में बात करते हैं केतु की। केतु का चतुर्थ भाव में होना जातक को तमाम भौतिक सुख सुविधाओं से अलग करता है, वंचित करता है। ये घर परिवार और माता के लिए भी अच्छा नहीं माना जाता। जातक को अपने घर परिवार कुटुंब को त्यागना पड़ सकता है। समाज के प्रति भी जातक का जो व्यवहार होता है वह अच्छा नहीं रहता। उसकी सोच क्रांतिकारी व अलगाववादी जैसी होती है। दरअसल केतु प्राय जातक को भौतिक और माया जगत से दूर करके उसे आध्यात्मिक जगत से जोड़कर उनका मोक्ष कराता है। इसलिए यहाँ केतु प्राय भौतिक सुख संपदा की दृष्टि से तो अच्छा नहीं होता, किंतु धार्मिक व आध्यात्मिक अटैचमेंट देते हैं और उस दृष्टि से केतु अच्छे माने जाते हैं। तो मित्रों, आशा है मेरी दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इसी के साथ अब मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। मिलेंगे अगले वीडियो में फिर किसी नए विषय के साथ। तब तक जय सिया राम, नमस्कार।